Hello everyone, welcome to my channel. Today's video is another requesting video. मेरी एक प्यारी सी सब्सक्राइबर बहुत टाइम से मुझसे रिक्वेस्ट कर रही थी कि मैं उनके लिए एक ट्रांसपेरेंट nail paint पे वीडियो लेके आऊँ, तो बस मैं ले आई हूँ आप सबकी रिक्वेस्ट पे एक वीडियो। और ये बहुत छोटी सी ही वीडियो होने वाली है, स्पेसिफिक इन्फॉर्मेशन ही आप लोगों के साथ शेयर करूँगी। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। और इसके लिए आपको चाहिए हैंड सैनिटाइज़र। ये आपको जो थिक फॉर्म में आता है आपको वही यूज़ करना है। वाटर फॉर्म में जो होता है उसको आप ना यूज़ करें, क्योंकि हमें nail paint बनाना है वो थोड़ा सा थिक होना चाहिए। तो इसके बाद हम ले रहे हैं सेकंड ग्लिसरीन। ग्लिसरीन जो होता है ये अच्छा सा शाइन देता है हमारे nails को और ये थिक भी होता है, इसलिए हमने इसका यूज़ किया है। इसके बाद आपको लेना है फेविकोल या फिर आप ट्रांसपेरेंट glue में से कुछ भी ले सकते हैं। अगर ट्रांसपेरेंट glue आपके पास है तो वो बेस्ट है और उसकी क्वांटिटी आपको ज़्यादा लेनी होगी। और अगर आपके पास नहीं है तो आप फेविकोल का भी यूज़ कर सकते हैं और इसकी कम क्वांटिटी भी चल जाएगी। इसके बाद आपको इसे अच्छे से मिक्स करना है और किसी भी ब्रश की हेल्प से आप इसे अप्लाई कर सकते हैं या फिर आप इसे बॉटल में, किसी भी nail paint की बॉटल में स्टोर करके रख सकते हैं। ये मेरी पुरानी nail paint की बॉटल थी जिसे मैंने क्लीन किया था, वो भी बिना nail paint रिमूवर के। अगर आप लोगों को चाहिए इस पे वीडियो तो मुझे ज़रूर बताइएगा। अगर आप जानना चाहते हैं कि इसे कैसे क्लीन किया जाता है तो मुझे ज़रूर बताइएगा, मैं आप लोगों के लिए इस पे वीडियो लेके आऊँगी। अब आपको क्या करना है, इसे स्टोर आप कर सकते हो आराम से, काफ़ी दिन तक ये आपका चल जाता है। और उसके बाद मैं इसे अप्लाई करके दिखा रही हूँ। तो आप लोग देख सकते हो मैंने पहले से ही nail paint अप्लाई कर रखा है और उसके ऊपर से मैं शाइन के लिए इसे अप्लाई करके दिखा रही हूँ। इसमें glue मिलाने का पर्पस बस इतना ही है ताकि आपके nails पे स्टे करे। अगर आप विदाउट glue यूज़ करेंगे तो ये आपके nails पे स्टे नहीं करेगी, तो इसलिए glue मिलाना इसमें ज़रूरी हो जाता है। इसके अलावा मैंने nail paint की एक वीडियो और भी अपलोड किया है जिसमें मैंने बहुत सारे अलग-अलग कलर की आप nail paint बना सकते हो, ये मैंने बताया है। अगर आपने वीडियो नहीं देखा है तो ज़रूर देखिएगा। और ये वीडियो कैसा लगा मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा आगे और भी ऐसी वीडियोस देखने के लिए। Thank you so much for watching.